Hello friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ 21 kitchen hacks. बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग से हैक है और ये जो हैक हमारे किचन और हमारे घर के लिए बहुत ही ज़्यादा किफ़ायती भी होने वाले हैं। तो साथ ही साथ कुछ हेल्थ tips भी इंक्लूड है। तो बढ़ते हैं हमारी बहुत ही ब्यूटीफुल सी वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो पता है क्या है, हमारे जो है अब सीज़न चेंज हो रहा है तो उस वजह से खांसी, जुकाम, जो बलगम होती है वो बच्चों में बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, चाहे बड़े हो चाहे बच्चे। अगर बच्चों में है और थोड़ा सा बच्चा बड़ा है, जैसे तीन साल से बड़ा है, तो आप ये हैक ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो बड़ी इलायची के दाने, तो छिलके नहीं लेने, दाने लेंगे और जो छिलके बचेंगे आप उसको चाय वगैरह में डाल सकते हैं। पाँच यहाँ पर लेनी है बादाम की गिरियाँ और यहाँ पर जो बादाम है बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए, तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ बादाम। थोड़ी सी मिश्री इसमें ऐड कर देंगे, धागे वाली मिश्री लेनी है, नॉर्मल मिश्री नहीं लेनी। अच्छे से इसका पाउडर बना लिया है मैंने, देख सकते हैं आप, बहुत ही फाइन पाउडर तैयार कर लिया है। तो अब ये देना कैसे है इसको बहुत ही अच्छे से जानते हैं। यहाँ पर लेंगे हम एक चम्मच मलाई, और मलाई ठंडी नहीं होनी चाहिए। और बच्चों का जो कई बार क्या होता है ना, गर्म चीज़ें खाने की वजह से मुंह पक जाता है, गला पक जाता है, तो उस सारी चीज़ों को मलाई जो है बैलेंस कर देगी। वैसे भी बादाम थोड़ा सा गर्म है, बड़ी इलायची, मिश्री तो जो मीठापन है उसके लिए है, गले के लिए अच्छी रहती है। मलाई में आधा चम्मच आप डालेंगे ये पाउडर और बच्चों को रात के टाइम देंगे सोने से पहले। तो अगर ये हैक आप ट्राई करेंगे ना तो बच्चों की जो खांसी है ना बहुत जल्दी चली जाएगी। ये ट्राई एंड टेस्टेड हैक है। नेक्स्ट हैक हमारा किचन से ही रिलेटेड है। किचन में क्या होता है ना, जो फ्रिज होती है वो कई बार बहुत ज़्यादा जो है गंदी हो जाती है, ट्रांसपेरेंट आजकल जो है ग्लासेस आते हैं, तो उस वजह से जो है ये दिक्कत बहुत ज़्यादा रहती है। कई बार क्या होता है ना, सब्ज़ी के दाग लग जाते हैं, हल्दी वाले दाग जो उतारने बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होते हैं, नॉर्मल दाग तो हम साफ़ करके उतार सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने गोल बॉटल ली है और उस बॉटल में हम क्लिंग रैप को अच्छे से ना रैप कर लेते हैं। और थोड़ा सा ना आपको जो है जो चौड़ाई है ना उसका ध्यान रखना पड़ेगा कि फ्रिज के जो चौड़ाई कितनी है जहाँ पर हमें क्लिंग रैप लपेटना है। तो इससे क्या होगा ना, गंदगी बिल्कुल नहीं होगी। और इस गोल बॉटल की वजह से ना तो बहुत ही राउंडेड शेप में आप खोलते जाएंगे और क्लिंग रैप चिपकता जाएगा। बहुत ही बढ़िया है कि ट्राई एंड टेस्टेड है, क्योंकि मैं ऐसे ही अपने फ्रिज के ऊपर जो है क्लिंग रैप लगा कर रखती हूँ और उसके बाद थोड़ा सा हाथों से फैला लेती हूँ। इससे जो भी गंदगी होगी क्लिंग रैप के ऊपर जाएगी और उसके बाद आप इसको उतार सकते हैं जब आपको लगे ना बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है, हल्दी हल्दी हो गई है और दूध वगैरह कई बार गिर जाता है, छलक जाता है, तो उस टाइम आप इसको निकाल कर फेंक सकते हैं।
अगला हैक हमारे घर से रिलेटेड है, जो बच्चों के शूज़ वगैरह होते हैं या फिर बड़ों के भी, उस जगह पर कई बार ना थोड़ी सी स्मेल आने लगती है। तो सबसे पहले तो क्लीन कर लेंगे शूज़ को और उस एरिया को जहाँ पर आप शूज़ रखते हैं, चाहे शू रैक में रखते हैं या फिर आप जो है बच्चों के अलमीरा के बीच में ही जो है इसका रैक बना हुआ होता है अलग से, तो मैं इसमें रख रही हूँ। और अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का थोड़ा सा मैंने वैसे भी डाल दिया है और थोड़ा सा ना मैंने इसको जो एक पेपर वाले क्लॉथ में रख कर डाल दिया है और थोड़ी थोड़ी देर बाद जो है इसका असर होता जाएगा और थोड़ी सी पोटली बना कर रख दी है और उसके बाद बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी और जो भी गंदगी वगैरह होगी, स्मेल होगी, वो सारी चली जाएगी। नेक्स्ट हैक हमारा लहसुन से रिलेटेड है। लहसुन के बीच में मैं स्पेशली जो ये लाल मिर्ची ज़रूर रखती हूँ, इससे कीड़े वगैरह नहीं लगते। और और भी ज़्यादा एक बहुत ही बढ़िया हैक देने वाली हूँ। अगर तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में है तो आप लाल मिर्ची रख सकते हैं और अगर ये वाला जो सेकंड हैक अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो इसको भी कर सकते हैं। इसमें ना इसकी रूट्स को हम थोड़ी देर के लिए जो है जलाना है, तो रूट्स बहुत ज़्यादा नहीं जलानी, हल्का सा ना आपको किसी भी चीज़ की हेल्प से लहसुन को पकड़ना है और उसके बाद इसके रूट्स को हल्का सा जो है हमें ब्लैक कर लेना है। इससे जो लहसुन है ना बहुत लंबे समय तक स्टोर रहेगा, चाहे इसको आप फ्रिज में रखें चाहे ना रखें। ये वाला हैक भी उन लोगों के लिए है जो कि बोटल्स को hacks के रूप में यूज़ करना चाहते हैं, घर पर भी उनका रीयूज़ करना चाहते हैं। स्प्रे वाली बोतल स्पेशली, स्प्रे वाली बोतल से आप बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें डाल सकते हैं जो क्लीनिंग के पर्पज़ से हो, चाहे आप उसको फेस पर जो है स्प्रे कई बार करते हैं अपने हेयर्स पर गीला करने के लिए वाटर स्प्रे वाली बोतल रखना चाहते हैं। अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी बोतल आप अगर आप मार्केट वाली यूज़ करते हैं तो मैं तो इसको यूज़ करने वाली हूँ बहुत ही बढ़िया तरीके से अपने घर पर गार्डनिंग में यूज़ करने वाली हूँ। तो इसके जो ऊपर रैपर होता है ना, जैसे कि ये स्टिकर सा बहुत ही ज़्यादा जो है अच्छा नहीं लगता, इसके लिए आप इसको ना पानी में छोड़ देंगे। अगर गर्म पानी में छोड़ेंगे तो पाँच मिनट के बाद ही ये अच्छे से गल जाएगा और उसके बाद आप इसको निकाल सकते हैं। तो ऐसे ही आप गार्डनिंग के लिए इसको स्प्रे बोतल के रूप में यूज़ कर सकते हैं। ग्रीन टी वैसे भी एक नेचुरल हर्ब के रूप में जो है जानी जाती है, तो इसके लिए आप ये हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको ना रात भर पानी में डालकर ना भिगो कर रखिए, इसका पानी पौधों में डाल दीजिए, नहीं तो इसको जो है रैपर को खोल कर, पैकेट को खोल कर ना आप इसमें से जो भी हर्ब निकलते हैं वो एज इट इज़ ही अपने गार्डनिंग के लिए यूज़ कर लीजिए। और क्योंकि इतना टाइम नहीं रहता कि याद नहीं रहता पानी भिगो कर रखना है या फिर कैसे, तो जब भी आपके पास ऐसा रैपर हो और साथ में जो है आपके प्लांट हो तो उसको ना फाड़ कर जो है प्लांटिंग के रूप में इसको यूज़ कर सकते हैं। छोटा सा हैक है पर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैक है। अगर आप इसको स्प्रे बोतल में भी डालेंगे ना ये जो ग्रीन टी के हर्ब्स को, तब भी आप इसको स्प्रे के रूप में इसको यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है कि हमारा चाय से रिलेटेड, चाय के लिए हमें तुलसी ये अदरक, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, इसका ना कॉम्बिनेशन हमेशा थोड़े पास में रखना चाहिए जहाँ पर आपकी किचन स्लैब होती है। साथ के साथ ही जैसे चाय बनती है इसको बीच में डाल देना चाहिए। पता है क्या है, क्योंकि अब विंटर सीज़न आ रहा है तो इन चीज़ों की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, क्योंकि गले के जो दर्द की वजह से ही हमें खांसी जुकाम वगैरह होता है, तो पहले ही इसको हम बनाकर तैयार रखेंगे और चाय में डालते रहेंगे। इससे हम खांसी जुकाम इन सब चीज़ों से बचे रहेंगे। नेक्स्ट है क्या है सिक्कों से रिलेटेड, जो सिक्के होते हैं ना बच्चे कई बार मुंह में डाल लेते हैं, और कई बार क्या होता है ना जब हम सब्जी वगैरह की ख़रीदारी करते हैं तो बहुत सारे अमाउंट में हमारे पास सिक्के इकट्ठे हो जाते हैं। तो इसके लिए आप छोटा सा हैक कर सकते हैं, घर में जो भी पुरानी डिब्बी पड़ी हो या फिर आप ना अखबार में भी इसको लपेट कर रख सकते हैं, पर अखबार कई बार होता है ना ऐसे ही हम फेंक देते हैं उठाकर, तब आप ऐसी डिब्बी का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि हमारा जो है कई बार क्या होता है ना हमारी फिंगर में कट लग जाता है, उसकी वजह से अगर तो आपके पास ऐसे सिलिकॉन वाला है ना तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और ये बच्चों का जो है टूथब्रश होता है जब छोटे बच्चे होते हैं, अगर नहीं तो आप क्या कर सकते हैं पॉलीथीन लपेट सकते हैं और जो हमारा एल्यूमिनियम फॉइल आता है वो लपेट सकते हैं। बहुत सारे हैक मैंने आपको एक साथ ही बता दिए। नेक्स्ट है कि हमारा कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं ना जहाँ पर हम बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते, जैसे कि ये तो आटे की वजह से ना ये जो हमारा किचन स्लैब के बिल्कुल नीचे होता है, हमारे जो कबर्ड्स होते हैं वहाँ पर ऐसे ना मिट्टी और कई बार आटा चिपक जाता है पानी की वजह से और सारी चीज़ें इकट्ठी हो जाती है। तो आप इसको ना ऐसे खुरच कर निकाल सकते हैं कोई भी नुकीली चीज़ से। तो बहुत ही छोटा सा है कि पर हमें करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मैल वगैरह इकट्ठी हो जाती है। इसको हल्का सा गीला करने के बाद बहुत ईजिली निकल जाएगा। तो आप ये वाला हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है कि हमारा डिटॉल से रिलेटेड, कई बार क्या होता है ना हमारे जो किचन एरिया होता है स्पेशली जहाँ पर हम रोटी वगैरह बनाते हैं गैस एरिया, वहाँ पर हमें साफ़ सफाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। या तो इसको ना आप क्या कर सकते हैं पानी में डेटॉल डालकर आप सारी जगह इसको अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। उसके बाद नॉर्मल पानी से भी अच्छे से एक से दो बार साफ़ करना है। या फिर अगर कहीं आप जा रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं ऐसे मैं रुई के ऊपर आप जो है डेटॉल थोड़ा सा डालकर ना इसको सारी एरिया पर लगा सकते हैं जहाँ जहाँ पर आप खाने का सामान रखते हैं या फिर जो गैस एरिया होता है, और इससे क्या होगा ना बैक्टीरिया वगैरह नहीं आएंगे, चींटियाँ वगैरह नहीं आएंगी। छोटा सा हैक है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा उस एरिया पर जहाँ पर चाहते हैं कि चींटी या मक्खी ऐसी कोई चीज़ें हमारे उस एरिया पर बिल्कुल ना जाए। तो ये हैक ज़रूर कीजिएगा जाने से पहले, कहीं भी ट्रैवलिंग के लिए जाते हैं तो।
नेक्स्ट है कि हमारा एग से रिलेटेड कई बार क्या होता है, एग जो है टूट जाता है और एक ही एग बचा होता है, तो आप क्या करते हैं उसको बॉईल करना चाहते हैं पर बॉईल नहीं हो पाता। तो इसके लिए आप आटे की एक लोई लेंगे, अच्छे से उसको जो है ढक देंगे और इतना अच्छे से ढकेंगे कि बॉईल करते टाइम ना ये आटा छूट कर अलग ना हो जाए। तो थोड़ा सा आधे से ज़्यादा इसको कवर कर देना। अगर आप उसी एरिए पर थोड़ा सा आटा ही लगाते हैं ना, फिर ये हैक नहीं काम करेगा। तो अच्छे से पानी और नमक सब कुछ करना है। उसके बाद मैं इसको जो है दिखाती हूँ, हल्का सा ही बाहर आया और उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे नॉर्मल। हल्का सा ठंडा होने पर आप इसको छील सकते हैं और बहुत ईजिली छील गया है और बहुत अच्छे से बॉईल हुआ है, जैसे कि नॉर्मल एग्स होते हैं। नहीं तो जो एग फटा हुआ होता है उसको तो हम ऑमलेट के रूप में यूज़ करते हैं, बॉईल करने का तो सोचते भी नहीं हैं। किचन के कपबोर्ड्स के लिए आप ये हैक ज़रूर ट्राई करेंगे। इसमें क्या करना है, आपको ऑयलिंग कर देनी है। ऑयलिंग एक बार अगर आप कर देंगे ना तो इससे बहुत लंबे समय तक आप जो है हमारे कपबोर्ड्स होते हैं किचन के कैबिनेट के, वो जंक फ्री रहते हैं। उनमें जंग बहुत लेट लगता है या नहीं लगता है, बहुत ज़्यादा समय से यूज़ हो रहा है तो थोड़ा बहुत तो दिक्कत आती है। और उसके बाद जब कपबोर्ड्स के बार अटक जाते हैं, खुलते नहीं हैं, तो वो चीज़ भी इसमें नहीं होगी। तो एक बार साफ़ करने के बाद ऑयलिंग ज़रूर कीजिएगा और जंग लगी है तो ऑयल करके पाँच मिनट के लिए छोड़िए, अच्छे जो है स्मूथ कपड़े से साफ़ कर दीजिए, दोबारा ऑयलिंग करके उसको लगा दीजिए। ये है पता है क्या है, मिर्ची और दूध का कॉम्बिनेशन कोई नहीं होता, पर मिर्ची और मलाई का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त होता है। जो हरी मिर्ची होती है ना, हमारी आँखों के लिए बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होती है। इससे क्या होता है ना, हमारी आँखें जो होती हैं, जो इनकी रोशनी बढ़ जाती है हरी मिर्ची से। पर इसका सेवन कोई कोई कर पाता है क्योंकि तीखी होती हैं, बच्चे भी नहीं कर पाते। और जिनको मिर्ची ज़्यादा लगती है, थोड़ी टॉन्सिल्स की दिक्कत रहती है, उनको तो बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए। तो अगर आप खाना चाहते हो हल्का सा चटपटा और थोड़ा सा तीखापन चाहते हैं, ज़्यादा नहीं, तो इसमें आप मलाई ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिर्ची का पेस्ट बना लीजिए, मलाई ऐड कर लीजिए, हल्का सा इसमें सेंधा नमक वगैरह या दूसरा नमक वाइट वाला डालिए और इसका यूज़ कीजिए। ट्राई एंड टेस्टेड है क्या, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। बच्चों की जो सॉक्सेस होती हैं ना, छोटी छोटी प्यारी प्यारी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं। पर क्या होता है ना कि बार अच्छे से ना धोई हो तो ये वाला हैक मत कीजिएगा। ये बिल्कुल नई जैसी हैं, जब बहुत ज़्यादा छोटा था बेबी उस टाइम की हैं और फिर एक या दो बार ही आई थिंक डाली गई हैं, तो बिल्कुल न्यू सी हैं। तो बहुत अच्छे से या तो धोएंगे या फिर कोई न्यू जो बच्चा नहीं डाल रहा है या फिर छोटी हो चुकी है बच्चे के, वो आप इन hacks के ऊपर जो, क्योंकि ये हमारे किचन एरिया के जो भी चीज़ें होती हैं उसमें हम साफ़ सुथरी चीज़ों का यूज़ करें, नई चीज़ों का यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो इसमें क्या करना है, इन सॉक्सेस का आप रीयूज़ कर सकते हैं। एक तो क्यूट सी है और ऊपर से इसका यूज़ क्या करेंगे, जो भी ऑयल वाली बोतल होती है ना, ऑयल स्पीलिंग की दिक्कत रहती है। जब भी हम ऑयल डालते हैं, पलटते हैं तो ऑयल नीचे आ जाता है, गिर जाता है। तो आप क्या करेंगे, एक सॉक्स लेंगे और अब क्या करेंगे, इसका टॉप कट कर देंगे और जब भी ऑयल इसमें से गिरेगा ना तो वो सारा सॉक्स के ऊपर गिरेगा। उसके बाद सॉक्स को आप धो भी सकते हैं, रीयूज़ भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट हैक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सा, बहुत ही ज़्यादा कई बार क्या होता है ना, हम चाय वगैरह के लिए एक अलग से मामजस्ता रखते हैं, छोटू सा, जो सभी के घर में होता है, बड़ी इलायची, अदरक वगैरह कूटने के लिए। तो उस वजह से जब हम इसको अच्छे से कूटते हैं तो कई बार क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, तो उस शोर को भगाने के लिए आप ये हैक ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही क्यूट सी जो है ये सॉक्स है और इसके ऊपर एक जो है बिल्ली सी भी है, तो बिना शोर किए आप ये हैक ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही अमेजिंग सा लगता है। अगला हैक है ना लहसुन से रिलेटेड है। लहसुन का ऑलरेडी मैंने एक, एक हैक बता दिया है, अब ये सेकंड हैक है जो है सुपारी से रिलेटेड। सुपारी क्या होती है ना, सुपारी का एक अलग सा फ्लेवर होता है, इसकी अलग सी महक होती है। इसकी वजह से ना जो लहसुन है इसमें कीड़े नहीं लगते हैं, ज़्यादा समय के लिए आप जो है लहसुन को स्टोर करके रख पाएंगे। और मेरी मानिए अगर आप जो इसके रूट्स को नहीं जलाना चाहते तो आप इसको फ्रिज में रखेंगे विद सुपारी। बहुत ही छोटा सा हैक है पर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सा है, ज़रा ट्राई कीजिएगा। और इसमें अगर बहुत ज़्यादा आपके पास लहसुन है तो ये ट्राई कर सकते हैं। सुपारी को आप टिश्यू पेपर में लपेट कर इसको फ्रिज में लहसुन के साथ रख सकते हैं। नेक्स्ट है कि लौंग से रिलेटेड, कई बार क्या होता है ना, जो भी हम ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत ही ज़्यादा लंबे समय के लिए चलती हैं, उनको ऐसे ना हमें ओपन पैकेट में नहीं रखना चाहिए। कुछ ऐसे ज़िप लॉक बैग्स होते हैं उनका यूज़ करना चाहिए, या फिर ज़िप लॉक में डली हुई चीज़ें ही हमें परचेज़ करनी चाहिए। ऐसे इनकी जो शेल्फ़ लाइफ है ना वो बढ़ जाती है। नेक्स्ट है क्या एग से रिलेटेड। एग कई बार क्या होता है ना कि हम बहुत ज़्यादा अमाउंट में ले आते हैं तो बीच में से एग ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, तो उस ख़राब एग को बचाने के लिए, यानी कि सारे एग्स को बचाने के लिए आप ऑयलिंग का यूज़ कर सकते हैं। ऑयल लीजिए हाथों में और अच्छे से जो है एग के ऊपर लगा दीजिए। अब आप जहाँ पर भी एग रखेंगे ना वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और बहुत लंबे समय के लिए आप उनका यूज़ कर पाएंगे। ट्राई आउट कीजिएगा, बहुत ही ये ट्राई एंड टेस्टेड हैक है और मैं इसको यूज़ करती रहती हूँ। नेक्स्ट हैक भी हमारा चावल से रिलेटेड है। चावल को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए, इसको जो है कीड़ों से बचाने के लिए आप ये ट्राई कर सकते हैं। दालों में भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि दाल वगैरह में भी लगते हैं, दलिया में लगते हैं कीड़े, तो आप इन सारी चीज़ों में तेज़पत्ते का यूज़ कर सकते हैं। और तेज़पत्ता क्योंकि दिखने में भी इतना बड़ा होता है कि आप गलती से भी उसको कुकिंग वाली जगह पर नहीं डाल पाएंगे, जैसे कढ़ाई में एकदम से हम चीज़ उलट देते हैं या फिर धोने के लिए दाल वगैरह रखते हैं, तो तेज़पत्ता साइड में निकालिए और यूज़ कर लीजिएगा। अब ये हैक है उन लोगों के लिए जो खाना चाहते हैं कुछ नमकीन, तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आप हेल्दी वर्जन की तरफ जाना चाहते हैं तो देसी घी में आप ये मखाना को रोस्ट करके रख सकते हैं। इससे क्या होगा, जो भी वेट लॉस के लिए ऐसी चीज़ें ढूंढते हैं कि हमें वेट लॉस में खाने के लिए टेस्टी भी लगे और हेल्दी भी हो और हमारा वज़न भी ना बढ़े तो उनके लिए ये मखाना की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट छोटी सी है। आप इसमें नमक को भी अवॉइड कर सकते हैं अगर आप नहीं खाना चाहते। मैं भी इसको ऐसे बना कर रख लेती हूँ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रंची होती हैं। उम्मीद है आज के सारे hacks आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो like, share and subscribe. Thank you for watching.